इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी जैपूर से सामने आ रही है जहाँ पर आज अल सुबह शापूरा थाना इलाके में भीशन सड़क दुरगटना सामने आई है इस हासे में गुजरात पुलिस के चार जवानों सहीत एक अन्य व्यक्ति की मौत हो गई है बताया जा रहा है कि दिल्ली से गुजरात जा रही कार के एन नियंत्रित होकर पेड़ से टकराने के बाद यह हास्ता हुआ यह हास्ता शापूरा के भाबरू के एन एच आर्ट पर नीजर भोण के पास होना बताया जा रहा है शाहपुरा में हुए इस भीशन हाथसे में मरतक बताए जा रहे है चार लोग गुजरात पुलिस के जवान हैं जो दिली से एक कैदी को गुजरात लोट रहे थे इस हाथसे में कार सवार एक कैदी के भी मौत हो गई है अभी तक की जानकारी में बताया जा रहा है कि कार चला को नींद आने के जलते यह हादसा हुआ फिलाल भाबरू थाना पुलिस मोके पर पहुंची है और सभी शवों को शाहपुरा के राज के अस्पताल की मोर्चरे में रखवाया गया है फिलाल पुलिस इस मामले की जाच में जुटी है इस हासे पर सीम गहलोत ने ट्वीट कर मुर्थकों के लिए समवेद नावेक्त की है शाहपुरा में हुए इस भीशन सडख हासे पर दुख पर कट करते हुए सीम अशोक गहलोत ने ट्वीट कर लिखा कि दिल्ली से गुजरात अभ्यूक्त लेकर जा रहा गुजरात पुलिस का वाहन जैपुर के भाबरु शेतर में दुरगटा ग्रस होने से चार पुलिस कर्मियों से इद पांच लोगों की मौत की जानकरी दुखद है शोकाकुल परीजनों के परती मेरी गहरी समवेदनाय हैं इश्वरूने संबल दे और दिववंगतों की आत्मा को शांती परदान करे